CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class 6 science का chapter 5, जिसका नाम है separation of substances, इसकी जो एक्सरसाइज है वो डिस्कस करेंगे। चैप्टर की एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो अपलोड हो चुकी है, जहां पर लाइन बाय लाइन मैंने ncert को एक्सप्लेन किया है। अगर वो वीडियो आपको देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हो। तो चलिए इस एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Why do we need to separate different components of a mixture? कोई मिक्सचर है, उसके जो अलग अलग कंपोनेंट्स हैं उसको हम सेपरेट क्यों करते हैं, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? आपको दो एग्जाम्पल भी देने हैं। तो इसका आंसर होगा we need to separate different components of a mixture because, तो क्यों सेपरेट करते हैं? Because it may contain harmful और नॉन यूजफुल सब्सटेंस। इसलिए करते हैं क्योंकि हो सकता है उस मिक्सचर के अंदर कोई हार्मफुल चीज़ हो या नॉन यूजफुल, यानी उसका कोई काम ना हो। तो भाई जो तो आपकी हार्मफुल चीज़ होगी, नुकसान वाली चीज़ होगी, तो उसको तो अलग करोगे ही मिक्सचर से। ऐसी भी चीज़ जो किसी काम की नहीं है, नॉन यूजफुल है, उसको भी अलग कर दोगे, भाई काम की नहीं है तो क्यों रखें उसके अंदर। अब बहुत सी जगह पर आपको सिर्फ इतना आंसर मिल जाएगा, इसी एक रीज़न को एक्सप्लेन कर दिया गया, लेकिन यहाँ पर इस चैनल पे आपको कंप्लीट आंसर मिलेगा। कंप्लीट आंसर क्या होगा, आगे आप लिखोगे sometimes we separate even useful component. कभी कभी हम यूजफुल कंपोनेंट को भी सेपरेट करते हैं, यानी मिक्सचर में कई चीज़ें मिली हुई थी, वो सारी चीज़ें काम की थी, लेकिन फिर भी हम अलग करते हैं। क्यों करते हैं? If we need to use them separately. अगर उन काम वाली चीज़ों को अलग अलग हमको इस्तेमाल करना है तो उसे हम सेपरेट करेंगे। एग्जाम्पल से ये चीज़ें आपको क्लियर होगी, बाकी चैप्टर में मैंने पढ़ाया है, आप जानते होंगे। एग्जाम्पल दोनों ही केस का हम ले लेते हैं। पहला देखोगे, tea leaves are separated from the liquid with a strainer. छन्नी से हम जो चाय पत्ती है उसको चाय वाला जो लिक्विड होता है उससे अलग करते हैं। भाई चाय बन जाती है तो छन्नी से हम डालते हैं ना कप में, या आपकी जो केतली होती है उसके अंदर डालते हैं। तो वो छन्नी क्या करती है, आपकी जो टी लीव्स है, चाय पत्ती है, उसको लिक्विड से अलग कर देती है वाइल प्रिपेयरिंग टी, जब हम चाय बनाते हैं। तो यहाँ पर जो टी लीव्स है वो नॉन यूजफुल सब्सटेंस है, इसलिए उसको हम सेपरेट कर देते हैं। दूसरा एग्जाम्पल देखो, मिल्क और curd is churn to separate the butter. Milk या कर्ड, दूध या दही की जो चर्निंग होती है उससे क्या होता है, बटर हम निकालते हैं, मक्खन निकलता है वहां से। यानी दूध से, जैसे दूध मान लो लिया, दूध से हम मक्खन निकाल रहे हैं, तो दूध भी काम की चीज़ है, मक्खन भी काम की चीज़ है, लेकिन उसका इस्तेमाल अक्सर हम अलग अलग करते हैं, इसीलिए हम मिल्क और बटर को अलग करते हैं ताकि उनका इस्तेमाल जहां पर जैसी ज़रूरत हो उस हिसाब से हम कर सकें। तो ये दोनों पॉइंट हमने इसका कवर कर लिया और दोनों के जो एग्जाम्पल थे वो भी हमने देख लिए। तो ये है इसका कंप्लीट आंसर। तो अगर आप चाहते हो कि आपको कंप्लीट आंसर मिले, हर चीज़ आपको डिटेल में मिले, अच्छे से आपको समझाया जाए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। तो चलते हैं हम अपने सेकंड वाले क्वेश्चन पे। What is winnowing, where it is used? तो winnowing क्या है पहले इसकी बात कर लेते हैं। Winnowing is a method of separating heavier and lighter components of a mixture by wind और बाय ब्लोइंग एयर। तो winnowing क्या है, एक मेथड है जिसमें हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं हैवियर और लाइटर कंपोनेंट। कोई मिक्सचर है उसमें कुछ भारी चीज़ें हैं, कुछ हल्की चीज़ें हैं, तो भारी वाली चीज़ को हल्की वाली चीज़ से अलग करते हैं। कैसे अलग करते हैं? बाय विंड, हवा के ज़रिए अपने आप हो जाता है। ऊपर से हम जैसे गिराते हैं तो हवा हल्के वाली चीज़ को दूर फेंक देती है और भारी वाली चीज़ करीब रह जाती है।
इस तरह अलग हो जाती है, या फिर बाई ब्लोइंग एयर, फैन वगैरह लगा के उससे भी हम कर लेते हैं। इसी क्वेश्चन में अगला पार्ट था वेयर इट इज यूज, कहाँ यूज़ होता है। तो ये मेथड क्या होता है, is commonly use by farmer to separate lighter husk particle from the heavier seed of grains. तो इस मेथड का आमतौर से फार्मर यूज़ करते हैं ताकि वो सेपरेट कर सके, अलग कर सके जो हल्के उसके जो हस्क यानी जो छिलका वगैरह होता है उसको जो भारी भारी आपकी जो सीड्स होती हैं, यानी छिलके के मुकाबले में जो अनाज के दाने होते हैं वो थोड़े से भारी होते हैं, तो इन दोनों को अलग करने में यूज़ होता है। थर्ड वाला क्वेश्चन है how will you separate husk और dirt particle from the given sample of pulses before cooking. तो पल्सेस वाला केस आपने चैप्टर में पढ़ा होगा, मैंने आपको पढ़ाया है कि दाल वगैरह खाना बनाने से पहले यानी दाल को पकाने से पहले हम क्या करते हैं, उसमें जो डर्ट या हस्क जो पार्टिकल होता है, सॉइल मिट्टी वगैरह जो होती है, उसको हम अलग करते हैं। कैसे करते हैं वही आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर दोगे टू सेपरेट हस्क और dirt particle from the given sample of pulses we have to wash it before cooking. कैसे करेंगे, उसके लिए हमको धोना पड़ेगा। अच्छा कैसे धोते हैं इसको, इसको भी आगे आपको लिखना पड़ेगा। When you add water to these, यानी अब ये दाल आप किसी बर्तन में लोगे, उसके अंदर जब पानी डालोगे तो क्या होगा, the impurities like husk और dirt particle go into water. तो वो जो गंदगी दाल के साथ चिपकी हुई थी, जो छिलका या गंदगी दाल में लगी हुई थी, वो अब पानी में चली जाएगी, which becomes a little muddy. तो वो जो पानी होगा वो थोड़ा सा मटमैला हो जाएगा, थोड़ा मिट्टीदार हो जाएगा, क्योंकि गंदगी अब पानी में चली गई, यानी अब दाल से अलग हो गई और पानी में मिक्स हो गई। अगर वो पानी हम गंदा वाला निकाल दें तो दाल हमारी साफ साफ मिल जाएगी। तो यही किया जाएगा। Now the vessel is tilted to pour out the dirty water. तो जो वेसल है, जो बर्तन है, इसके अंदर दाल और पानी हमने लिया था, उसको थोड़ा सा तिरछा करेंगे, टिल्ट करेंगे, ताकि जो गंदा पानी है उसको बाहर निकाला जा सके। फोर्थ वाला क्वेश्चन है what is sieving. Sieving क्या होता है, कहाँ ये यूज होती है? इसका आंसर होगा sieving is a process in which fine particles of mixture are allowed to pass through the holes of the sieve while the bigger impurities remain on the sieve. तो sieving एक प्रोसेस है जहां पर जो फाइन पार्टिकल है, छोटे पार्टिकल हैं किसी मिक्सचर के, उसको अलाउ किया जाता है कि वो पास हो जाए जो आपकी सीव यानी जो आपकी छलनी है, छलनी के जो छेद है उससे जो छोटे वाले पार्टिकल हैं, फाइन पार्टिकल है मिक्सचर के, वो पास हो जाए, while the bigger impurity remain on the sieve. और जो बड़ी वाली इंप्योरिटीज है जिनका साइज बड़ा है वो सीव के ऊपर ही रह जाए। कहाँ यूज होता है इसको भी पूछा गया है। तो इसका यूज होता है to remove impurities like husk and stone from the wheat before grinding it. गेहूं को पीसने से पहले उसके अंदर जो हस्क या स्टोन वगैरह होता है, ऐसी गंदगी को रिमूव करने के लिए यूज होता है कि हम चलनी लेते हैं, उससे उसको चाल लेते हैं, जो गंदगी होती है वो अलग हो जाती है। It is also use to separate pebbles and stone from the sand. जो आपकी सैंड होती है, कंस्ट्रक्शन वगैरह जब होता है, घर वगैरह बनता है ना, तो बालू का इस्तेमाल होता है। वो जो बालू आपकी आती है उसके अंदर कंकड़ पत्थर होते हैं, उसको अलग करने के लिए भी चलनी का यूज़ होता है, सीव का यूज़ होता है। तो वहाँ भी आपका कौन सा प्रोसेस यूज़ हो रहा है, सीविंग वाला। फिफ्थ वाला क्वेश्चन है how will you separate sand and water from their mixture. अब सैंड और वाटर को मिलाकर एक मिक्सचर बना दिया गया।
अब इन दोनों को अलग कैसे करोगे? तो इसका आंसर होगा let the mixture of the sand and water stand for some time. तो सैंड और वाटर का मिक्सचर है उसको कुछ टाइम के लिए आप रख दो, आधा एक घंटे के लिए ऐसे ही रख दो। कब तक रखना है? Until you observe some soil settle at the bottom of the water. तब तक आपको तो रखना है जब तक आप देखो कि जो मिट्टी है वो नीचे बैठ गई है, पानी ऊपर है और मिट्टी नीचे बैठ गई। जब ऐसा हो जाए तब क्या करना है? Now slightly tilt the glass without disturbing the water. अब जो ग्लास है जिसके अंदर आपने सैंड और वाटर लिया है उसको तिरछा करो, वाटर को डिस्टर्ब नहीं करना, बहुत आराम से उसको धीरे धीरे तिरछा करना है। Let the water from the top flow into another glass. अब जो पानी है उसको दूसरे वाले ग्लास के अंदर निकाल लो। This is how you will get sand and water separated. तो पानी जब दूसरे वाले बर्तन में निकाल लोगे तो वो पानी अलग हो गया और नीचे जो मिट्टी थी बैठी वो रह जाएगी। तो मिट्टी और जो वाटर है, सैंड और वाटर, वो इस तरह से अलग हो जाएगा। तो ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 6 है, is it possible to separate sugar mixed with wheat flour? क्या ये मुमकिन है कि हम सेपरेट कर सके, अलग कर सके शुगर और जो व्हीट फ्लोर यानी गेहूं का जो आटा है उसको मिक्स कर दिया हमने, तो क्या इन दोनों को, शुगर और जो गेहूं का आटा है उसको अलग कर सकते हैं? If yes how will you do it. अगर ऐसा हो सकता है तो फिर कैसे आप करोगे, ये आपको बताना है। तो पहली चीज़, हाँ, इन दोनों को हम सेपरेट कर सकते हैं। अब आप खुद सोचो कैसे सेपरेट करेंगे। जो आपका आटा होता है उसके दाने बहुत छोटे-छोटे होते हैं। क्या अगर चलनी से उसको छाने, यानी जो आपकी सीव है उससे अगर छाने, तो क्या आटा नीचे निकल जाएगा? बिल्कुल निकल जाएगा। अच्छा, शुगर के दाने बड़े होते हैं, उस चलनी से पास हो पाएंगे? कभी ट्राई करना, नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ पर हम सीव का यूज करके दोनों को सेपरेट कर सकते हैं। तो हो गया आंसर, मिल गया हमको। अब बस कैसे लिखना है यही आपको समझना है। We can separate sugar mixed with wheat flour by sieving. Sieving वाले प्रोसेस से हम सेपरेट कर सकते हैं। When we pour this mixture into sieve, जब इस मिक्सचर को, शुगर और व्हीट फ्लोर के मिक्सचर को सीव में डालेंगे तो क्या होगा? The smaller flour particle pass through the hole. तो जो आपको आटा है उसके जो छोटे-छोटे दाने हैं वो उस होल से पास हो जाएंगे सीव के, वही जो बड़े वाले शुगर पार्टिकल हैं वो सीव पे रह जाएंगे। हो गया इसका आंसर। अब सेवन्थ वाले की बात कर लेते हैं। How would you obtain clear water from a sample of muddy water. एक गंदा सा पानी है, मिट्टीदार पानी है, उससे हमको साफ पानी निकालना है, कैसे करेंगे? तो इसका आंसर देख लेते हैं। Let the muddy water stand for some time. तो जो मडी वाटर है, गंदा पानी, उसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख दो, हिलाओ डुलाओ बिल्कुल ना, ताकि जो उसमें मिट्टी मिक्स है ना, जो मड वगैरह है, वो नीचे बैठ जाए। Until you observe some soil settle at the bottom of the water. तो थोड़ी देर की रख दोगे तो आप देखोगे, आ, जो मिट्टी वगैरह है वो नीचे बैठ जाएगी, सारी नहीं लेकिन हाँ बहुत हद तक नीचे बैठ जाएगी। Now slightly tilt the glass without disturbing the water. तो जैसे मैंने अभी पिछले वाले एक क्वेश्चन में किया था ना, ग्लास को तिरछा करो, पानी को अलग कर लो, मिट्टी अलग हो जाएगी। Let the water from the top flow into another glass. तो दूसरे ग्लास में पानी को निकाल लो। You will observe that water is still muddy. तो आप देखोगे पानी अभी भी गंदा है, मिट्टी नीचे बैठ गई थी, ऊपर का जो पानी था दूसरे बर्तन में निकाल लिया, तो अब पहले से गंदा नहीं है, मतलब अब कम गंदा है, लेकिन अभी भी वो मडी है, मिट्टी अभी भी है, यानी कुछ सॉइल के जो पार्टिकल हैं वो पानी में अभी भी हैं। तो हमको चाहिए क्लियर वाटर। क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्लियर वाटर, साफ पानी चाहिए। तो साफ पानी तो अभी मिला नहीं, तो अब क्या करेंगे? So the remaining impurities can be separated by filtration. तो बची हुई जो इम्प्योरिटी है, बची हुई जो गंदगी है, उसको कैसे सेपरेट करेंगे?
फिल्ट्रेशन वाले मेथड से। कैसे करेंगे? टेक अ फिल्टर पेपर, एक फिल्टर पेपर ले लो, उसको फोल्ड कर लो कोन के फॉर्म में और फनल के अंदर उसको फिक्स कर लो। ये सारा एक्सपेरिमेंट मैंने आपको करके बताया है, अगर आपको समझना है तो चैप्टर वाली वीडियो देख सकते हो। The mixture is then poured on the filter paper. अब जो मिक्सचर हमारा था, वही गंदा वाला पानी जो दूसरे वाले ग्लास हमने निकाला था, अब उससे जो है यहाँ पर डालना है इस फिल्टर पेपर के ऊपर। Solid particle in the mixture do not pass through it and remain on the filter. अब जो गंदगी थोड़ी बहुत कुछ उसमें रह गई थी वो उस फिल्टर पेपर से पास नहीं हो पाएगी और उसी में रह जाएगी, और सिर्फ जो पानी है वो निकल के नीचे चला जाएगा। This is how you will obtain a clear water. तो इस तरह से आपको एक क्लियर वाटर, साफ पानी मिल जाएगा। एट्थ वाला देख लेते हैं, फिल अप द blanks. तो खाली जगह को आपको भरना है। ए वाले में क्या कह रहा है, the method of separating seeds of paddy from its stalk is called. तो धान से उसकी सीड को अलग करना है। धान के अंदर क्या निकलता है? चावल निकलता है। तो सीड क्या होती है paddy की? राइस होती है। तो राइस को अलग करना है। कैसे करेंगे, कौन सा मेथड यूज करेंगे? तो इसमें जो मेथड यूज करेंगे उसका नाम है थ्रेशिंग। ठीक है, बी वाला देख लेते हैं, when milk cooled after boiling, दूध गर्म होने के बाद जब ठंडा होता है तो क्या होगा? Is poured on to a piece of cloth the cream malai is left behind it. दूध को जो आप गर्म करते हो उसके बाद आप ऐसे ही छोड़ देते हो या फ्रिज में रख देते हो तो ठंडा हो जाता है। तो ठंडा हो जाता है, आप देखोगे मलाई इस पे जम जाती है। अब इस दूध को किसी कपड़े पे पोर करोगे, डालोगे तो क्या होगा, दूध तो चला जाएगा और मलाई उस कपड़े पे रह जाएगी। This process of separating cream from the milk is example of. अब ये जो मेथड है जहां पर क्रीम को मिल्क से अलग कर रहे हैं उसे हम क्या कहेंगे? देखो हो क्या रहा है यहाँ पर, फिल्टर कर रहे हैं एक तरह से कि नहीं, छान रहे हैं कि नहीं, दूध अलग हो जाए और मलाई ऊपर रह जाए। तो एग्जाम्पल है किसका, फिल्ट्रेशन का। सी वाला देख लेते हैं, salt is obtain from sea water by the process of. नमक कैसे ऑब्टेन होता है, उसके लिए जो मेथड यूज करते हैं उसे हम कहते हैं इवेपोरेशन। डी वाला क्वेश्चन है, impurity settle at the bottom when muddy water was kept overnight in a bucket. गंदे पानी को रात भर के लिए एक बाल्टी के अंदर छोड़ दिए गए ऐसे ही, तो जो इंप्योरिटी थी, जो गंदगी थी, वो सेटल डाउन हो गई, बैठ गई। The clear water was then poured off on the top. तो साफ पानी था उसको हम पोर करके निकाल लिए। The process of separation used in this example is called. तो कौन सा मेथड हमने यूज किया? अब देखो सबसे पहले हमने क्या किया, उस मडी वाटर को, जो गंदा पानी था, उसको हमने ऐसे रख दिया, तो जो गंदगी थी वो सेटल डाउन हो गई। तो जो नीचे बैठने वाला प्रोसेस है कि एक चीज मिक्सचर का सेटल डाउन हो जाता है, नीचे बैठ जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, सेडिमेंटेशन। तो हम यहां लिख देंगे सेडिमेंटेशन। क्या और भी कोई मेथड यहाँ यूज हो रहा है, कोई और प्रोसेस? तो यहाँ देखो दिया हुआ है जो क्लियर वाटर है उसको पोर कर दिया जा रहा है, मतलब उसको निकाल के अलग कर दिया जा रहा है। तिरछा करोगे पानी निकल जाएगा। तो ये बाहर निकालने वाला प्रोसेस कौन सा होता है, जहां लिक्विड वाली चीज को हम तिरछा करके दूसरे जगह, दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं, वो आपका डीकैंटेशन होता है। तो सिर्फ सेडिमेंटेशन नहीं हो रहा बल्कि सेडिमेंटेशन एंड डीकैंटेशन। तो सेडिमेंटेशन एंड डीकैंटेशन ये इसका प्रॉपर आंसर हो गया।
अब नाइन वाले में देखो ट्रू और फॉल्स आपको बताना है। ये वाला है a mixture of milk and water can be separated by filtration. तो देखो मिल्क और वाटर दोनों लिक्विड है और दो लिक्विड आपस में मिक्स है तो वहां पर फिल्ट्रेशन वाला मेथड काम नहीं करता। तो कह रहा है फिल्ट्रेशन से हम सेपरेट कर सकते हैं, तो इसका होगा फॉल्स। फॉल्स के लिए मैं एफ लिखूंगा, ट्रू के लिए टी। बी वाला है mixture of powdered salt and sugar can be separated by the process of winnowing. क्या क्या चीजें मिक्स है? पाउडर सॉल्ट एंड शुगर, यानी सॉल्ट और शुगर दोनों को पीस लिया गया है। अब उनके साइज अलग अलग नहीं रह गए। जब पीस लोगे तो शुगर भी एकदम छोटी छोटी हो जाएगी, सॉल्ट भी छोटी छोटी हो जाएगी, यानी उन दोनों का साइज लगभग एक जैसा हो। जो आपकी पाउडर्ड शुगर होती है ना, अगर आपके यहाँ होगी तो आप देख के अंदाजा नहीं लगा पाओगे कि वो शुगर है कि सॉल्ट है, उसको टेस्ट करके आपको देखना पड़ेगा। तो दोनों का साइज अब बराबर हो गया है। तो अब हम winnowing करके इन दोनों को अलग नहीं कर सकते। वैसे हम कर सकते थे, थोड़ा बहुत कुछ आपका वर्क करता, लेकिन अब दोनों का साइज लगभग एक जैसा हो गया, दोनों का वेट एक जैसा हो गया, कोई हल्का भारी नहीं है, तो winnowing वाले मेथड से हम सेपरेट नहीं कर सकते। तो हो जाएगा इसका फॉल्स। सी वाले में separation of sugar from tea can be done with filtration. कह रहा है शुगर को टी से हम अलग कर सकते हैं फिल्ट्रेशन वाले मेथड से। जब आप चाय बनाते हो तो चाय पत्ती डालते हो, पानी डालते हो, थोड़ा बहुत कुछ तो डालते ही होगे ना, मिल्क डालते हो, शुगर डालते हो, तो ये जो शुगर है उस मिल्क के अंदर या वाटर के अंदर मिक्स हो जाती है, डिसॉल्व हो जाती है। और कोई चीज़ जब डिसॉल्व हो जाती है तो याद रखना हमेशा फिल्ट्रेशन वाले मेथड से अलग नहीं कर सकते। सॉल्ट सोल्यूशन ले लो, शुगर सोल्यूशन ले लो, ये सब डिसॉल्व हो जाता है जब पानी के अंदर, तो फिल्ट्रेशन से अलग नहीं होगा। तो यहाँ पर भी जो शुगर है जो चाय में यूज़ होती है वो डिसॉल्व हो जाती है, चीनी अलग अलग तो नहीं रहती ना, मिक्स हो जाती है उसी के अंदर डिसॉल्व हो जाती है, तो फिल्ट्रेशन वाले मेथड सेपरेट नहीं होगी, तो उसका होगा फॉल्स। डी वाला देख लेते हैं, grain and husk can be separated with the process of decantation. जो अनाज है और जो हस्क है यानी उसका जो छिलका है उसको सेपरेट कर सकते हैं डीकेंटेशन वाले मेथड से। तो भाई ये फॉल्स होगा, डीकेंटेशन नहीं यूज करते, बल्कि हम क्या करते हैं वहां पर winnowing वाला प्रोसेस यूज करते हैं, क्योंकि हस्क जो छिलका है वो हल्का है, जो ग्रेन है वो थोड़ा सा भारी है, तो हल्का और भारी जब सेपरेट करना होता है तो वहां पर winnowing यूज करते हैं। तो डिकेंटेशन ये गलत हो गया, तो इसमें तो सारा ही फॉल्स था। खैर ये हमारा हो गया। अब टेंथ वाला देख लेते हैं, lemonade is prepared by mixing lemon juice and sugar in the water. तो नींबू पानी आपका कैसे बनता है, आप नींबू लेते हो, उसका यानी रस लेते हो और शुगर लेते हो और उसको पानी में मिक्स कर देते हो। You wish to add ice to cool it. अब आप चाहते हो कि उसके अंदर बर्फ डाल दे ताकि वो थोड़ा ठंडा हो जाए और पीने में मजा आ जाए। Should you add ice to the lemonade before और आफ्टर डिसॉल्विंग द शुगर. अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि आप क्या करोगे, तो आपको अपने हिसाब से आंसर देना है कि I will do this and that, ठीक है। शुड यू एड आइस, क्या आप आइस को ऐड करोगे उस नींबू पानी के अंदर बिफोर और आफ्टर, यानी पहले या बाद में, शुगर के डिसॉल्व होने के बाद, यानी शुगर को डिसॉल्व करने से पहले बर्फ डाल दोगे, पहले बर्फ डाल के फिर शुगर डाल के मिक्स करोगे, या शुगर एक बार डिसॉल्व हो गई, शुगर को मिक्स कर लिया, अब उसके अंदर जो है आइस डालोगे, तो क्या करोगे आप? In which case would it be possible to dissolve more sugar. तो कौन से केस में ज़्यादा से ज़्यादा शुगर डिसॉल्व की जा सकती है? पहले बर्फ डाल दो फिर शुगर को डिसॉल्व करो, या पहले शुगर को डिसॉल्व कर लो फिर आराम से बर्फ डालना। तो चैप्टर आपने पढ़ा होगा तो ये जानते होंगे कि कोई मिक्सचर अगर गर्म होता है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शुगर डिसॉल्व हो जाती है, आपको नींबू पानी बनाना है तो क्या करोगे, पहले शुगर को घोल लोगे। नॉर्मल टेम्परेचर पे जो शुगर है वो घुल जाएगी, क्योंकि एक बार अगर वो मिक्सचर ठंडा हो गया तो कम से कम शुगर डिजॉल्व हो पाएगी, तो आपका मीठा नहीं हो पाएगा। इसीलिए पहले शुगर को हम डिजॉल्व कर लेंगे, उसके बाद बर्फ़ डाल लेंगे, यानी अपना काम हो गया, अब बर्फ़ डाल के पी लो। तो आंसर में यही लिखोगे। तो आपसे पूछा गया शुड यू, आप क्या करोगे, तो आप लिखोगे I will add ice to lemonade after dissolving sugar. पहले शुगर को डिजॉल्व कर लेंगे क्योंकि नॉर्मल टेम्परेचर पर आसानी से घुल जाएगी, जैसे जैसे और ठंडी हो जाएगी शुगर कम से कम डिजॉल्व होगी, इसीलिए पहले हम शुगर डिजॉल्व कर लेंगे फिर आइस डालेंगे। It is possible to dissolve more sugar if we add ice to lemonade after dissolving sugar. तो दूसरी चीज़ हमसे ये पूछी थी कि किस केस में ज़्यादा से ज़्यादा शुगर डिजॉल्व कर सकते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा तभी हम कर सकते हैं कि पहले शुगर को हम डिजॉल्व कर लें, उसके बाद जो है आइस डालें उस लेमोनेड के अंदर। तो यहाँ अगर हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई, एक्सरसाइज के या और भी जो टेबल वगैरह के सोल्यूशन देखने हैं तो मेरी वेबसाइट है W W dot E study वाला डॉट कॉम, वहाँ से विजिट करके आप देख सकते हो। तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 science देखनी है ना, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 science की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.